हेलो साथियों आप सब का फिर से आपके अपना यूटूब परिभार MNC क्लासिस में स्वागत है इस वीडियो में मनोविज्यान अर्थात साइकलोजी का पूरा पूरा अब्जेक्टिव सब्जेक्टिव लॉंग कोस्चन यानि ऑब्जेक्टिव से ले करके साट लॉंग सभी क्वेस्चन हम आपको बताने वाले हैं और एक सौपर्तीसत गाराइन्टि हम हर एक वीडियो में लेकर करके का रहें कि जो क्वेस्चन आपको इस आर्टिकल में या इस वीडियो में आपको बताए जागा वो सारे question paper आपके exam में छप जाएगा किसी भी university से हैं तो आप इस question को जरूर पढ़िए यह सभी university के लिए आपका यह उपलब्द है सभी university में यह प्रस्न पूछा ही जाएगा सभी university के लिए है तो question को start करेंगे ज्यादा समय नहीं लेगे हर एक question को हम समझाते हुए निकल लेगे तो सबसे पहले परिक्षाम जो आपको question मिलेगा वो छपा हुआ question है यह छवी किसे कहते है वाट इज इंप्रिजन हाव इज वाव इज इट फॉर्मेड यानि यह का रहा है छवी का निर्बान कैसे होता है छवी क्या है छवी का मतलब simple होता है किसी के बारे में जानकारी रेना कि वह व्यक्ति कैसा है उसके बारे में जानने की जो कोशिस करते हैं वही आपका छवी कहलाता है उसकी मनोवर्ती विचार आदि क्या है यह चीज हम पकरते हैं इसको आपको ध्यान रखना है छवी मतलब होता है कि जब हम किसी वैक्ति के अंदर की बात को देखते हैं, अंदर के छवी को देखते हैं कि इसका बैभार कैसा है, मनोविर्ती कैसा है, विचार कैसा है, उसकी विशेष्था क्या हुआ, कौन कौन से चीजे अभी प्रेरित करत या आदी दूसरे सब्दों में हम दूसरे वैक्ति के बारे में एक बिचार या छवी बनाते हैं या दूसरे वैक्ति के बारे में सोच कर जो आप अपने अंदर छवी बनाते हैं वही आपका छवी है यहां किसी वैक्ति को देखने के बाद निर्मान होता है तो आसानी से आप इसे समझ गए होंगे और समझ करके परिच्छा में आप अपने मन से अंसर बना करके लिख सकते हो छवी क्या होता है ठीक है मानीजी सपोज आपकी स्वेक्ट को देखे थे हैं, उसके बारे में आपके मुनमें क्या-क्या उठ रहा है, वही बात आपको लिख देना है आग्या कालन, पालन का मतलब दो पतरस होता है, आग्या पालन एक होता है, जवरदस्ती भी होता है, और एक होता है कि आग्या का पालन करना एक होता है धार्मिक रूप से, आग्या का मानना, जैसे सिक्षक के बाद को मानना एक आग्या पालन हुआ, वही अगर आपको व्यक्ति दूसरे व्यक्ति किसी अग्यां के पालन करने का आधेस देता है जैसे मंतरी अपने विवाद देता है जैसे शिक्षे विडारति зовут को आधेस देते हैं यह आधेस वह जया जैसे कि आप लोग अभी आधेस देंगे कॉमेंट करके कोहीं से दिक्कत नहीं हुगा अगरा जो परस्ण आपके एक्जामें शब चुकी है वो सम्मू किसे कहते हैं परिक्षा में जाएंगे डिरेक्ट आपको यह सब परस्ण आपको मिल जागा 25 सितंबर 2nd समेश्टर परिक्षा जो होने वाला है मिथला इनवर्सिटी में यह सारे परस्ण आपको एक्जामें मिल जाएगा तो सम्मू का निर्मान कैसे होता है सिंपल है जब 5-10 बैक्ति यानि 2-3 दो से अधिक बैक्ति जब एक ही अस्थान पर एकठा हो जाते हैं तो सम्मू का निर्मान होता है सम्मू कई कारणों से निर्मान होता है सम्मू का कई उधार मिटिंग अंगुर का गुच्छा यह सब समू में रहते हैं तो समू कैसे निर्मान होता है तो जो जब दो से अधिक बैक्ति एक जगा पर एकठा होते हैं तो समू कहलाते हैं इसकी बिशिस्ता क्या है बैक्तियों के एकठा होना तो प्रतेक समू में बैक्तियों का एकठा होन आते हैं तभी जाके समू का निर्मान होता है पारिस्परिक संबन्ध अब संबन होता है रिस्तेदार सब एक जगा हो जाते हैं तो वह परिस्परिक संबन्ध हो जाता है रिस्तेदारों का समू हो जाता है कहीं कहीं पर विदार्थियों का समू होता है दोस्तों का समू होता है तो सम्मूज है कई तरह से निर्बान होता है आगे जो परसन आपके एग्या में एक सो परतिसत छब चुकी है वो छब चुकी है समाज मनो विज्ञान की पडिभासा देजिए सिंपल बात है समाज मनो विज्ञान क्या है सिंपल है समाज का मनो विज्ञान क्या है तो समाजिक मनोविज्यान को समझने के लिए कई विग्यानिकों का कई तरह का बात मानना है, कई तरह का पड़िवासा दिये हैं जो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं इसका PDF हम तयार कर चुके हैं नोट्स तयार कर चुके हैं आपको कैसे लेना है आगे हम पूरी जनकारी देंगे तो वीडियो को लाइक कर लिजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा बरिक्षा के दिन भी हम आपको बहुत कुछ देने वाले हैं तो मनोविज्ञान वह सखा है जिसमें व्यक्ति के समाजिक बैभार का अध्यन किय उसमाज मनोविज्ञान करते हैं यहां व्यक्ति को समाज की एक एकाई मानौ कर उसके बैभार का अध्यन होता है इसकी परिभासए कई विज्ञान को के जलब करक्रिया का अध्यन होता है तो सभी का अपना माना माना बात है आपको इसमें से दो तीन विज्ञाने का नाम और डिफिनिशन याद कर लेना है परिक्षा से पहले अगरा जो प्रसन आपके ग्याम छप रही है समाज मनुविज्ञान का अध्यान पधतियों के विवेजना करेती इन बातों को आपको पॉइंट को ध्यान रखना है हलाकि यह कुछ हार्ड कोशन आप लोगको लग रहा होगा लेकिन हार्ड कोशन है नहीं समाज मनुविज्ञ पढ़ने के लिए कौन-कौन से पद्धति को कौन-कौन से सिध्धान को अपना सकते हैं तो सिंपल है अंतर दर्शन पद्धति वही दर्शन पद्धति प्रयोगात्मक पद्धति अंतर दर्शन पद्धति यहीं पर हम आपको एक-एक बात को समझा जेते हैं ध्यान से समझ अंतर दर्शन का मतलब होता है किसी बैक्ति के बारे में उसके अंदर जहां करके देख करके समझ करके समाज का अध्यन करना समाज में रह करके वही दर्शन हुआ समाज के बाहर रह करके समाज के बारे में अध्यन करना या समाज के बारे में जनकारी एकठा करना वही दर्शन पध्यत्ति हो जाता है प्रियोग आत्मक मतले होता है समाज के ऊपर किसी बात को ले करके किसी चीज को टॉपिक को प्रियोग करके पता करें कि समाज का मनोविज्ञान क्या है साइकलोजी क्या लोग लगा रहा है तो इस तरह से आप इसके बाड़े में पता कर सकते हैं मुख करन का ही एक समान व्यक्ति देखिए सरली करण के बारे पूछे तो भी आप इस बात को लिख सकते हैं और गारांटि एक सवपर प्रतीसा था कि इस वीडियो के बाद आपको एक भी वीडियो देखना नहीं है के बल ऑब्जेक्टिव के सिवा अब्जेक्टिव के लिए हम भी अभी कभी क्या होता है मतलब कहने का हुआ की जब समाज में सरली करने के समाज का बत्यागा है और एक समान व्यक्तिक के बैभार के समुग को प्रवाप के कारें दूसरी घटना यानि दो व्यक्तिक समुग है और समुग के बाद कोई तीसरा घटना घटना घर जाती है तो उसी को करें समाजिक सर्मावनियन कहते हैं ठीक है यह कोई घटना नया घटना बन जाता है समुग के बाद उसी को कहा जाता है अच्छी तरह सकर सम्झाजा जाए तो यहां पर दिया गया है उसका पर नाम उस समझ्बाद कर निस्पारिंख कर अवह हो जाता है उससे समाझी कि Think तो आगे बढ़ेंगे अगला टॉपिक है सरली करन क्या है हम लोग सरली करन को अगर पहले समझ देते तो उपर वाला को जो असानी समझ सकते हैं फिर हम समझ देते हैं सरली करन क्या है व्यक्ति अपनी जिन्दगी का आधिक समय साथियों परिवार के सदस्य और सहकर्मियों श प्रभाव प्रता है इस अध्याई को व्यक्तिक ब्यभाद पर पढ़ने वाले ऐसे प्रभावों का अध्यन करना है और समाज मनुविज्ञान दोरा ऐसे प्रभावों को विस्तित रूप से अध्यन किया गया है ऐसे प्रभावों का अध्यन ही हम को ही हम लोग सरली करने करते अनुपालन क्या है भई अनुपालन क्या है अज्यापालन दूसरा चीज़ था अनुपालन दूसरा चीज़ है समाजिक परभाब के परति अनुपालन एक परमुक परति किरिया माना गया है जब कोई बैक्ति, दूसरे बैक्ति के अनरोध या परति वेदना के रूपन बेभाल करता है मान ये कोई किसी को आदेश देता है और उसके आदेश के परति जो काम होता है वही हुआ अनुपालन यानि अज्ञां का पालन करना ही अनुपालन कहलाता है अब इसके बारे में जो भी आपको याद आ रहा है या इसमें पढ़ने के बाद जो भी चीज आपके मन में रहा जाता है वही बात परिच्छा में आपको छाप देना कहीं से कोई दिक्कत नहीं है ठीक है आगे बढ़ेंगे पुर्वागरा करें साधनों की एक एक सब पर सेंट जो करनों बता रहे utan पुर्वागरा के बारे में पूछा तय है है कोशन पुर्वागरा निर्मान कैसे होता है इसके लिए अने कुर्प तरदाई है पो जैसे कि हम किसी कि बारे सब पहले हैं अनुमान लगाना काई लगाते हैं इस तरह सम almonds वर्त केरते हुझ सॉपर्शंट आपको पूछा गए हैं पहला परस्थिंग ने अभी विर्ति के अर्थ को अस्वश्ट करने के लिए स्री जाम्स ड्रॉवर ने इन शब्दों में परिवासित प्रस्तूत की है अभी विर्ति, मत, रोची, अथवा, उदेश का एक लगवग, अस्थाई, तकस्या या परविर्ति है जिसमें एक विशेश परकार के अनुभव की आशा और एक उचित परति के लिए की तयारी नहीत होती है प्रस्तूत कथन में कहा गया है कि अभी विर्ति वास्ते में परविर्ति हो दिया जिसके अनुसा व्यक्ति बैभार करता है तो मनोविर्ति का अर्थ है आप लोग समझेगा किसी की मन की बात, मन में क्या चल रहा है, किसी के परति क्या रूची है, क्या मत है, क्या बिचार है, वही उसकी मनोविर्ति होती है किसी बैक्ति के मन में चल रही ऑन्य बैक्ति के परतिंगे आहा म्र्थ रोची लेक टियारी जो भी उसके मन में होता है अभी व्रती कह लाता है या इसी को हम लोगा मन वीर्ती भी कहते हैं ह। ठीक है उमीद है कह आप इसे कि यहां सो डाउं ludzi कर सकते का इसके मुझे क्या करना होगा सबसे पहले तो हम नोगों को गूगल पे चलना होगा ऑद अब धे संग गूगल पाजाएंगे यहां हमने साल्च करना होगा म सी जैसे गूगल पहा करके आपको सर्च करना है MNC Classes, जैसे सर्च करेंगे MNC Classes, फिर आपको अंदर आना है, इस तरह का Page Open होता है, आपको University Update पर क्लिक कर देना है, जैसे आप University Update पर क्लिक करेंगे, तो University से जोरी सभी जनकारी आपको यहाँ पर मिल जागा, नीचे आपको आजाना है, नीचे आएंगे वहाँ पर भी Question Paper आपको भीजागे, वीडियो कैसा लगा, मिलते हैं दुस्ते वीडियो में, अगर वीडियो आपको पसंद आई है, तो वीडियो को आगे भी Share करें, और आगे आपको कौन सा सर्जक्स चाहिए, आप हमें एक और अवस्ते बताएं, मिलते हैं दुस्ते करें बॉन देमा करें